आज मैंने कुकर में झटपट सोयाबीन बिरयानी बनाया है, जिसे आप एक बार बनाकर खाएंगे तो बार बार बना खाएंगे और ये बहुत जल्दी बनकर तैयार भी हो जाता है। तो आइए देखते हैं इसको मैंने कैसे बनाया है। तो हम सबसे पहले सोयाबीन को भिगा लेंगे। तो सोयाबीन को मैंने पाँच मिनट के लिए भिगा दिया था। अब हम इसमें से पानी को निचोड़ देंगे और इसे अलग बाउल में निकाल लेंगे। अब मैंने इन सबको अलग बाउल में निकाल दिया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, डेढ़ चम्मच बिरयानी मसाला। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप फेंटा हुआ दही, थोड़ा सा पुदीना पत्ता, थोड़ा सा धनिया पत्ता और कुछ कटी हुई सब्जियां जिसमें मैंने लिया हुआ है शिमला मिर्च, आलू, गाजर और बीन्स। अब हम इसे मिला देंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इसे सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी वीडियोज आप तक पहुंचती रहे। अब मैं इसमें डाल दूंगी आधा चम्मच धनिया पाउडर, इसे हम फिर से मिला देंगे। तो अब मैंने इसे मिक्स कर दिया है। अब हम इसे ढककर साइड में रख देंगे। तो चलिए हम अगले प्रोसेस में चलते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप चावल को भिगो लिया है और इसमें से हम पानी को छान देंगे और इसे एक साइड रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर एक कुकर को गर्म कर लिया है, उसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा तेल। अब ये तेल बिल्कुल गर्म हो चुका है। इसमें डाल दूंगी एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज और इसे हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है, इसे हम अलग बर्तन में निकाल के रख देंगे। अब मैं उसी तेल में फिर से डाल दूंगी आधा चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता, कुछ खड़े मसाले जिसमें मैंने लिया हुआ है दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च। इन सबको हम डाल के थोड़ा सा हम इसे भून लेंगे। तो ये बिल्कुल भून चुका है। अब मैं इसमें डाल दूंगी दो मीडियम साइज के कटे हुए प्याज। प्याज को हम थोड़ा भून लेंगे। तो ये प्याज बिल्कुल अच्छे से भून कर तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूंगी आधा चम्मच, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे हम बीस सेकेंड तक भून लेंगे। अब मैं इसमें डाल दूंगी एक बड़े साइज का कटा हुआ टमाटर और टमाटर के गलने तक इसे हम भून लेंगे। ये टमाटर बिल्कुल पक चुका है। इस टाइम हम इसमें सब्जियों को मिला देंगे और इसे चला देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम पाँच मिनट तक भून लेंगे। ये सब्जियां बिल्कुल भूनकर तैयार हो चुका है। इस टाइम इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा पुदीना पत्ता, थोड़ा सा धनिया पत्ता। इसके ऊपर हम चावल को इस तरह से फैला देंगे। फिर इसके ऊपर हम डाल देंगे फिर से पुदीना पत्ता और धनिया पत्ता और भुना हुआ प्याज। इसे भी हम चारों तरफ फैला देंगे। इसके ऊपर फिर से हम थोड़ा चावल डाल देंगे और इसे भी हम चारों तरफ फैला देंगे। अब हम फिर से पुदीना पत्ता और धनिया पत्ते को ऊपर से डाल देंगे और फिर से भुने हुए प्याज को हम ऊपर से डाल देंगे। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे भिगोया हुआ केसर का पानी, इसे भी हम चारों तरफ डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच घी। अब इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी। तो एक कप चावल में हमें डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल करना है और मीडियम फ्लेम पर हम इसमें एक सीटी लगा लेंगे। तो यहाँ मैंने मीडियम फ्लेम पर एक सीटी लगा लिया है। ये बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है और इसे हम एक अलग बर्तन में सर्व कर लेंगे। तो बिल्कुल झटपट बनकर तैयार हो चुका है। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बताएं, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें। चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट रेसिपी में।